नमस्ते प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे, यानी Didi Ki Recipe में। आज हम बनाएँगे हरी मिर्च का तीखा चटपटा झन्नाटेदार अचार, जिसे आप चार से पाँच साल स्टोर करके खा सकते हो, जिसे पूरी, पराठे, दाल चावल किसी के भी साथ बहुत अच्छा लगता है। तो बोरिंग खाने को एकदम जानदार बना देता है। मैं इसे स्टोर करने का भी तरीका बताऊँगी जिससे आप चार पाँच साल इसे स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल बिगड़ेगा नहीं।
दूर रहिए, दूर जर्सी से।
वेल, ये जो mirchi ka achar है, मेरे सब्सक्राइबर ने कमेंट किया है, वो मेरे लोकल एरिया में रहते हैं, बोलते हैं mirchi ka achar मुझे भिजवाइए खाने के लिए, नहीं तो मैं आपका लाइक और कमेंट नहीं करूँगा। मैंने बोला नहीं भाई, मुझे पंगा नहीं लेना है, आपके एक और लाइक के कमेंट के लिए मैं मरी जाती हूँ, मुझे पूरा आपका सपोर्ट चाहिए। मैंने क्या किया, आधा किलो हरी मिर्च ली, एकदम ताजी ताजी मिर्च लेना है अचार बनाने के लिए, इसके डंठल अलग कर लेना है और इसे धो लेना है, अच्छे से धो लेना ताकि मिर्ची में एक गंदगी ना रहे। अब इसे निकाल लेना है प्लेट में, पानी अच्छे से इसका झाड़ लेना, दस मिनट के लिए धूप भी दिखा सकते हैं, लेकिन मैं इंस्टेंट अचार बना रही हूँ इसलिए मैंने कपड़े पे इसे पोंछ लिया है। इस तरीके से कपड़े पे पोंछने से भी पानी एकदम झड़ जाता है। तो यहाँ पे मिर्च हमारी तैयार हो गई है। तो अब क्या करना है, सिंपली इसमें चीरा लगाना है। इसके दो तीन टुकड़े भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने क्या किया, बस लंबा इसमें चीरा लगा दिया है। आप चाहो तो इसे कैंची से भी लगा सकते हो या सिंपली चाकू से भी लगा सकते हो। मेक श्योर क्या करना है, ये मिर्च की भी आपके आँखों में ना आए, ना इधर उधर कहीं लगे ना, इस बात का आपको ध्यान रखना है। मिर्च की कटिंग करने में थोड़ा आपको प्रोफेशनल यानी प्रो रहना है, तो इस तरीके से कट कर लेना है ताकि इसके मसाले एकदम तक घुस जाने चाहिए, एकदम फिल हो जाने चाहिए मिर्ची में, इसलिए इस तरीके से मैंने चीरा लगाया है। अब यहाँ पे मिर्च हमारी तैयार हो गई है। तो एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच इसमें लाल कश्मीरी मिर्ची पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल दें। नमक थोड़ा तेज रखना है, नमक डालने से मिर्च पानी छोड़ेगी और हल्दी ना मिर्च क्या करेगी, पानी को सोखेगी, इसलिए मैंने ये डाला है इसके अंदर ताकि पानी इसका जो भी झड़े और हल्दी एब्जॉर्ब कर ले। तो बढ़ते यहाँ कढ़ाई लिया है मैंने, डेढ़ चम्मच मेथी दाना लिया है और यहाँ पे कटोरी से देखिए, छोटी वाली कटोरी से आधी कटोरी है, आधा कटोरी मैंने यहाँ पे सौंफ लिया है, ये भी डेढ़ चम्मच है, और आधी कटोरी मैंने सरसों के दाने लिए हैं, आधी कटोरी मैंने जीरा लिया है और आधी ही कटोरी मैंने धनिया लिए, धनिया के सीड्स लिए हैं। और यहाँ पे 20 से 25 काली मिर्च ली है और इन्हें हम धीमी आंच पे भूनकर तैयार करेंगे। इसे एकदम से जलाना नहीं है, बस हल्का हल्का भून के तैयार कर लेना है। यहाँ पे देखिए मसाले चटकने लगे हैं, ये चटपटा सा mirchikaachar बनके तैयार हो जाता है।
देखोगे बहुत ही कम मसाले
अब इसे प्लेट में ट्रांसफर कर देना है ताकि ये मसाले अच्छे से ठंडे हो जाने चाहिए। और उसके बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। यहाँ तक वीडियो आप देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। और यहाँ पे मैंने दो कटोरी सरसों के तेल लिए हैं, इसी तरह नाप लिया है। और इसे अब हम धुआंधार गरम करेंगे। गरम करने के बाद ये देखिए इसमें धुएँ थोड़े आने लगे तो रख दिया मैंने साइड पे। और यहाँ मसाले को हम कोसली यानी दरदरा पीस कर तैयार करेंगे। ज़्यादा महीन पाउडर बनाने की ज़रूरत नहीं है। और ये भी मसाला हमारा बनके तैयार हो गया है बातों ही बातों में। ये देखिए, अब यहाँ पे जो हमने तेल रखा है, ये भी हल्का गुनगुना ही है। इसमें मसाले डाल दिए हैं और यहाँ पे मैंने आधी कटोरी आमचूर पाउडर लिया है। नींबू का रस भी आप ले सकते हैं, लेकिन आमचूर पाउडर आसानी से मिल जाता है। तो यहाँ पे आमचूर पाउडर डालने से क्या होगा, जो मिर्च का तीखापन है वो बैलेंस करेगा, मिर्च का तीखापन कम कर देगा और इसमें बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और चटपटा बना देता है, इसलिए आमचूर पाउडर डाला है। और इन सारी चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से आपको मिक्स करना है। ये देखिए, मिर्ची पे मसाले एकदम से कोट हो गए हैं। दस मिनट के अंदर ही ये मिर्च का अचार बनके तैयार हो गया है। तो आप देख सकते हैं बातों बातों में यहाँ मिर्च का अचार बनके तैयार हो गया है ना। तो आप इसे साल भर स्टोर करके खा सकते हो। ये ज़्यादातर दाल चावल के साथ अच्छा लगता है, पराठे के साथ अच्छा लगता है। तो हरी मिर्च में आयरन होता है तो आपको कच्ची हरी मिर्च भी खाना चाहिए, इस तरह मिर्च का अचार भी बनाकर खाना चाहिए। तो चलिए मैं बताती हूँ इसे स्टोर कैसे करना है, जो चार पाँच साल स्टोर कर सके। अब यहाँ पे मैंने दालचीनी का टुकड़ा लिया है, अब इसे सिंपली गैस के बर्नर पे जला लेना है। अगर कोयला होगा तो बहुत ही अच्छा रहेगा, पर मेरे पास कोयला नहीं था तो मैंने दालचीनी ही लिया है। अब इसमें जो धुएँ उठ रहे हैं, इसके ऊपर सिंपली क्या करना है, हींग डाल देना है। हींग से और धुआँ उठने लगेगा। अब जो जार में हमें रखना है ना, उस जार को इस तरीके से उल्टा कर देना है ताकि जितना भी धुआँ हो ना, स्मोक है ना, इसके अंदर आ जाना चाहिए। अब ये जार में अगर कोई भी छोटे छोटे बैक्टीरिया होंगे तो क्या होता है, अच्छे से ये किल कर देता है और हमारा जार एकदम बैक्टीरिया फ्री हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा अचार बिगड़ता नहीं है। तो इस प्रक्रिया को आप करके देखना बहुत ही कारगर है। ये देखिए, बहुत ही आसानी से हमारा जार यहाँ पे साफ़ हो जाता है। तो चलिए अब इस फटाफट से ये चटपटे से मिर्ची के अचार को हम रख देते हैं इसके अंदर। मुँह में पानी आने वाला ये मिर्च का अचार बनके तैयार हो गया है फ्रेंड्स। आशा करती हूँ ये मिर्च के अचार आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आए होंगे। तो मुझे तो ये मिर्च के अचार मेरे सब्सक्राइबर को पार्सल करना है, क्योंकि उन्हें स्पेशली बोला था कि mirchi ka achar बना के मुझे भिजवाइएगा, नहीं तो मैं आपके वीडियो पे लाइक और कमेंट नहीं करूँगा। तो चलिए मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, रखे अपना ध्यान। Till then bye bye and thanks so.